जय हिंद एंड हेलो गाइस, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल GyanDev Host में। और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं Gujarat Forest Guard Bharti 2022 ऑनलाइन फॉर्म के बारे में कि कैसे आपको इस भर्ती का फॉर्म फिलअप करना है। तो आप इस वीडियो को देखते रहिए, मैं आपको इसके बारे में पूरी जानकारी देने वाला हूं, जिससे कि आप इस फॉर्म को स्टेप बाय स्टेप रजिस्ट्रेशन से लेकर के प्रिंट तक भर पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर अभी जो आप वीडियो में देख सकते हैं, हमारी ऑफिशियल वेबसाइट jobsgyan.in है, इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है। जैसे आप इस लिंक को ओपन करेंगे तो आपके सामने इस भर्ती की जानकारी आ जाएगी, जहां पर आपको जानने को मिलेगा कि आपकी 823 पद फॉरेस्ट गार्ड की पोस्ट पर निकाले हैं। बारहवीं पास कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर पाएंगे। एंड अगर आप अन्य स्टेट से इसमें अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको गुजराती लैंग्वेज लिखनी, पढ़नी और बोलनी आनी चाहिए, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एंड अगर आपका इंटरेस्ट है फॉरेस्ट गार्ड ही बनने का तो यूपी ट्रिपल एस सी के अंदर फॉरेस्ट गार्ड के फॉर्म निकले हुए हैं, जिसमें कि कैंडिडेट ऑल इंडिया से अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपको अन्य जानकारी जानने को मिलेगी कि आपकी एज लिमिट क्या है, सैलरी आपको कितनी मिलेगी, एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पर क्या पे करनी है, एंड आप इस फॉर्म को 15 नवंबर 2022 तक भर पाएंगे। ये सभी जानकारी चेक कर लेनी है आपको। चेक करने के बाद में आप यहाँ पर आएंगे और अप्लाई ऑनलाइन पर क्लिक करेंगे। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद में आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। अब आपको यहाँ पर सिलेक्ट के ऊपर क्लिक करके जो आपकी फॉरेस्ट गार्ड की पोस्ट है ये सिलेक्ट कर लेनी है। इसको सिलेक्ट करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। अब आप यहाँ पर अप्लाई पर क्लिक करेंगे। अप्लाई के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं। अब आपको इनको चेक करने के बाद अप्लाई now पर क्लिक करना है। अप्लाई now पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर आपने OJAS Gujarat यानी कि इस वेबसाइट का इस्तेमाल करके कभी कोई भी फॉर्म भरा है तो आपने वन टाइम रजिस्ट्रेशन किया होगा और रजिस्ट्रेशन करने के बाद में जो आपको नंबर मिला था रजिस्ट्रेशन का वो यहाँ पर डालना है एंड आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो आपको सिलेक्ट करके यहाँ पर लॉगिन कर लेना है। बट अगर आप फर्स्ट टाइम है, फ्रेशर है, आपने अभी तक इस वेबसाइट के ऊपर कोई भी फॉर्म नहीं भरा है तो आप यहाँ पर पहले इसमें अप्लाई करेंगे, यानी कि आपका रजिस्ट्रेशन करेंगे। तो आपको रजिस्ट्रेशन करने के लिए क्या करना है, आपको न्यू रजिस्ट्रेशन के ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने इंस्ट्रक्शंस आएंगे, आपको इन सभी को चेक करते हुए I agree पर क्लिक करना है। एंड इसके बाद में यहाँ पर आपको आपकी जो इन्फॉर्मेशन है वो फिल करनी है। कैसे, यहाँ पर आप सबसे पहले आपका टाइटल सेलेक्ट कर लीजिए, मिस्टर मिसेज जो भी है, एंड then यहाँ पर जो आपका सर नेम है वो आपको एंटर करना है और जो आपका फर्स्ट नेम है वो आपको यहाँ पर फर्स्ट नेम के अंदर एंटर करना है, यानी कि आपका लास्ट नेम पहले लिखना है एंड जो फर्स्ट नेम है वो आपको बाद में लिखना है। फिर यहाँ पर आप आपके जो फादर का नेम है वो एंटर करेंगे। अगर आपकी शादी हो चुकी है तो आपको आपके पति का नाम देना होगा एंड then यहाँ पर आपकी आप माताजी का नाम देंगे। फिर जो आपका जेंडर है वो आपको सिलेक्ट कर लेना है, रीसेलेक्ट जेंडर यानी कि जेंडर को दोबारा सिलेक्ट करके वेरीफाई करना होगा। अब आप यहाँ पर जो आपकी डेट ऑफ बर्थ है वो एंटर करेंगे। पहले आप यहाँ पर डे लिखेंगे, फिर इसके बाद में मंथ एंड जो आपका ईयर है वो भी आप यहाँ पर लिख देंगे। फिर मैरिटल स्टेटस आपका क्या है, मैरिड हो, अनमैरिड हो या फिर सेपरेटेड, तो जो भी स्टेटस है वो आप सिलेक्ट कर लीजिए। कास्ट कैटेगरी आपकी कौन सी है वो आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेनी है।
अगर आप यहाँ पर एससी सेलेक्ट करते हैं या फिर एसटी सेलेक्ट करते हैं तो आपको यहाँ पर जो आपके कास्ट सर्टिफिकेट है उसकी जानकारी देनी होगी। जैसे कि मैंने यहाँ पर एसटी सेलेक्ट किया तो मेरे सामने अतिरिक्त ऑप्शन आया है कि कास्ट सर्टिफिकेट नंबर, तो आपका कास्ट सर्टिफिकेट नंबर यहाँ पर डालना है। कास्ट सर्टिफिकेट डेट यानी कि जो कास्ट सर्टिफिकेट है ये आपने कब बनाया है, बनवाया है, वो आप यहाँ पर लिखेंगे। जैसे कि आप यहाँ पर डे लिखेंगे, उसके बाद में आप यहाँ पर जो आपका मंथ है वो लिखेंगे और फिर जो आपका ईयर है वो भी आपको लिख देना है। ये लिखने के बाद में यहाँ पर आपके सामने आएगा कास्ट सर्टिफिकेट, तो यहाँ पर किस किस स्टेट के द्वारा सर्टिफिकेट बनवाया गया वो स्टेट आपको सिलेक्ट कर लेनी है। यहाँ पर बोला है सर्टिफिकेट डेट, तो बेसिकली कास्ट सर्टिफिकेट के डेट के अंदर अगर आप कंफ्यूज होते हैं तो यहाँ पर आपको डेट लिखनी है, या तो आपको डेट लिखनी है जब आपने सर्टिफिकेट बनवाया है या फिर जब तक आपका सर्टिफिकेट वैलिड है वो डेट भी आप यहाँ पर दे सकते हैं। फिर आएगा कम्युनिकेशन डिटेल, तो यहाँ पर दोस्तों जो आपका प्रेजेंट एड्रेस है वो प्रेजेंट एड्रेस आपको यहाँ पर फिल करना है। आ, इसके बाद आपको आपकी स्टेट सेलेक्ट करनी है, डिस्ट्रिक्ट आपकी जो भी है वो आपको सेलेक्ट कर लेनी है, आपकी तहसील कौन सी है वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेनी है, पिन कोड आपका क्या हो यहाँ पर डाल देना है, अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है, मोबाइल नंबर को दोबारा डाल करके वेरीफाई करना है। फिर इस तरह पे आपका परमानेंट एड्रेस, तो अगर आपका प्रेजेंट और परमानेंट एड्रेस सेम है तो जो आपने जानकारी प्रेजेंट एड्रेस में भरी सेम जानकारी आप यहाँ पर भर देंगे, अगर अलग अलग है तो अलग से आप यहाँ पर इसको भर दीजिएगा। मोबाइल नंबर के साथ में आपको यहाँ पर आपकी ईमेल आईडी भी देनी होगी और उसको दोबारा डाल करके आपको वेरीफाई भी करना है। नेशनलिटी आपकी इंडियन रहेगी। फिर आती है अदर डिटेल, यहाँ पर कुछ और सवाल आपसे पूछे जैसे कि फिजिकली चैलेंज, अगर आप विकलांग हैं तो आप यहाँ पर उसके ऊपर टिक कर देंगे जो भी आपकी विकलांगता की कैटेगरी है, नहीं तो आपको नोट एप्लीकेबल के ऊपर टिक करना है। इसके ऊपर टिक करने के बाद ऊपर यहाँ पर कुछ और जानकारी दी गई है स्पोर्ट्स से जुड़ी हुई, अगर आपका इनमें से कोई है तो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे, नहीं तो आप इसको ऐसे ही रहने देंगे। अगर आप विधवा है तो आप यस करेंगे, नहीं तो आपको नो करना है। यस करते तो आपको विधवा का सर्टिफिकेट नंबर और विधवा की सर्टिफिकेट डेट देनी होगी। अगर आप एक्स सोल्जर है जैसे कि आर्मी, नेवी या एयरफोर्स के, तो आपको यस करना है, नहीं तो यहाँ पर भी नो कर दीजिए। Currently working as Gujarat state government employee, अगर आप गुजरात गवर्नमेंट के अंदर अभी काम कर रहे हैं गवर्नमेंट एम्प्लॉय के रूप में तो आपको यस करना है, नहीं तो नो कर दीजिए। फिर आती है लैंग्वेज डिटेल, तो आपको लैंग्वेज कौन कौन सी आती है, तो सबसे पहले यहाँ पर इंग्लिश दी गई है, इंग्लिश आपको पढ़नी आती है तो इसके ऊपर टिक करेंगे, लिखनी आती है तो इसके ऊपर, और बोलनी आती है तो इसके ऊपर। हिंदी आपको पढ़नी आती है, लिखनी आती है और बोलनी आती है तो आपको तीनों के ऊपर टिक कर देना है। इसी प्रकार से गुजराती आपको पढ़नी आती है, बोलनी आती है और लिखनी आती है तो आपको तीनों पर टिक करना है। एंड then यहाँ पर दोस्तों आपको आपका फोटो एंड साइन अपलोड करना है। फोटो एंड सिग्नेचर का साइज कितना रहना चाहिए उसके बारे में यहाँ पर आपको जानकारी दी गई है, और डायमेंशन यानी कि पिक्सल कितने सेंटीमीटर में होने चाहिए वो भी आपको यहाँ पर बोला है। तो आप दिए गए साइज के अकॉर्डिंग यहाँ पर अपना फोटो एंड साइन अपलोड करेंगे। कैसे, आप यहाँ पर चूज फाइल के ऊपर क्लिक करें, आपको ये बोला है कि quality of photograph should be good enough to be identified Identifiable and acceptable, यानी कि आप जो फ़ोटो अपलोड कर रहे हो कुछ ऐसा होना चाहिए कि उसमें आपको आपके आपके फ़ोटो को देख करके अच्छे से आइडेंटिफाई किया जा सके। तो यहाँ पर जहाँ पर भी आपका फ़ोटो है वो आपको सिलेक्ट करना है। इस प्रकार से आप यहाँ पर फ़ोटो की फ़ाइल सिलेक्ट करेंगे एंड इसको यहाँ से ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद आपकी फ़ाइल का नेम आएगा, आपको अपलोड पर क्लिक करना है। इसके बाद आपकी फ़ाइल यहाँ पर अपलोड होकर के आ जाएगी। सेम वे में आपको सिग्नेचर अपलोड करना है। सिग्नेचर आपको वाइट पेपर पर करना है और डार्क पेन से करना होगा। स्कैन करने के बाद इसको जेपीजी के फॉर्मेट में अपलोड करना है। तो चूज फाइल के ऊपर क्लिक करें और जहाँ पर भी आपका सिग्नेचर है वो यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है और सिलेक्ट करने के बाद में यहाँ से आप इसको ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद आपको अपलोड पर क्लिक करना है तो आपका जो सिग्नेचर है वो भी अपलोड होकर के यहाँ पर आ जाएगा। फिर यहाँ पर दोस्तों ये जो आपका वन टाइम रजिस्ट्रेशन है उसकी जानकारी यहाँ पर दी गई है, तो आप इसको यहाँ पर यस कर दीजिए। यस करने के बाद में जितनी भी जानकारी आपने भरी है इन सभी को वेरीफाई कीजिए एंड सेव के ऊपर क्लिक कीजिए। सेव के ऊपर क्लिक करने के बाद जो नंबर आपने ऊपर फिल किया था उसके ऊपर ओटीपी गया होगा, वो ओटीपी यहाँ पर आपको डालना है और डालने के बाद आपको यहाँ पर सेव के ऊपर क्लिक करना है। अब गाइज यहाँ पर आपको फिर से अप्लाई ऑनलाइन का लिंक ओपन करना है जो कि मैंने आपको इंपॉर्टेंट लिंक्स के सेक्शन में दिया है और फिर आपको यहाँ पर सेम वे में फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ये वाला सिलेक्ट करना है। Then आपको अप्लाई पर क्लिक करना है। अप्लाई के ऊपर क्लिक करने के बाद फिर से अप्लाई now पर क्लिक करना है एंड then अब जो आपको रजिस्ट्रेशन करने के बाद में रजिस्ट्रेशन नंबर मिला है ईमेल के माध्यम से, मैसेज के माध्यम से, वो रजिस्ट्रेशन नंबर आपको यहाँ पर एंटर करना है। इस प्रकार से आप उसको एंटर कीजिए एंड जो डेट ऑफ बर्थ आपने अभी सेलेक्ट की थी वो डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर आप फिल कीजिए इस तरह से, जैसे कि मैं आपको फिल करके दिखा रहा हूँ। अब आप यहाँ पर अप्लाई विद ओटीआर इसके ऊपर क्लिक करेंगे। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद में जो जानकारी आपने अभी ओटीआर यानी कि वन टाइम रजिस्ट्रेशन करते समय भरी थी वो जानकारी यहाँ पर दी गई है। आपको इन सभी जानकारी को वेरीफाई कर लेना है। इन सभी जानकारी को आप यहाँ पर देख सकते हैं कि वेरीफाई करेंगे और कुछ जानकारी अगर आपको बोली है उसको भरने के लिए तो वो आप यहाँ पर भरेंगे। अभी आप कौन सी जानकारी भरेंगे वो आप जान लीजिए। तो आपको इन जानकारी को वेरीफाई करने के बाद में देखने को मिला है कि सिलेक्ट फोटो आईडी प्रूफ, तो कोई भी एक आईडी यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए एंड जो भी आईडी आपने सेलेक्ट की है उसका नंबर आपको यहाँ पर एंटर करना है। तो चलिए हम यहाँ पर इसको एंटर करते हैं। एंटर करने के बाद में यहाँ पर दोस्तों बाकी की जानकारी आपको आपको वेरीफाई करना है, जैसे कि बेसिक नॉलेज ऑफ कंप्यूटर अगर आपको है तो आप यस करेंगे, नहीं तो आपको नो करना है। अगर आपके सामने ये ऑप्शन आ रहा है तो आप इसको यस नो कर दीजिएगा आपकी एलिजिबिलिटी के अकॉर्डिंग। फिर आती है हाइट, आपकी हाइट सेंटीमीटर के अंदर कितनी है वो यहाँ पर आपको एंटर करनी है, सेंटीमीटर में आपको लिखनी होगी। चेस्ट यहाँ पर आपकी जो है वो कितनी है वो आपको यहाँ पर लिखनी है। तो चलिए हम यहाँ पर इसको लिख देते हैं और लिखने के बाद में यहाँ पर जो आप पहले चेस्ट लिख रहे हैं ये आपको लिखनी है बिना फुलाई, और फुला करके आपकी चेस्ट कितनी हो जाती है वो यहाँ पर आपको लिखनी है।
इस वाले सेक्शन में। इसके बाद में यहाँ पर आता है वेट, आपका वेट कितने किलोग्राम है वो आपको यहाँ पर लिखना है इस तरह से किलोग्राम में, यानी कि नंबर्स में। फिर आप नीचे आएंगे, यहाँ पर लैंग्वेज आपको दी गई है जिसकी जानकारी आप ऑलरेडी भर चुके हैं। अब आती है एजुकेशन डिटेल, तो यहाँ पर एजुकेशन डिटेल में आपका एचएससी या फिर उसके बराबर किया गया, यानी कि अगर आपके पास डिप्लोमा है तो आप तब भी अप्लाई कर सकते हैं क्योंकि वो भी ट्वेल्थ के बराबर ही माना जाता है। तो हम यहाँ से एचएससी यानी कि ट्वेल्थ सेलेक्ट कर लेते हैं। परसेंटेज या फिर परसेंटाइल आपकी कितनी है वो यहाँ पर आपको लिखनी है। क्लास आपकी क्या थी, first class, second pass, not applicable या फिर डिस्ट्रिक्शन, तो आपको सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर है institute name and exam body, यानी कि कौन सी इंस्टीट्यूट, इंस्टीट्यूट का मतलब है कि कौन से कॉलेज से आपने आपकी ये क्वालिफिकेशन की है जो कि बारहवीं है, एंड आपकी एग्जाम बॉडी क्या थी, एग्जाम बॉडी से मतलब है कि किस बोर्ड के द्वारा आपने की है। तो पहले तो आप लिखेंगे आपके कॉलेज का नाम जहाँ से आपने आपकी ट्वेल्थ की है, एंड फिर आप एंड लिख करके आपका बोर्ड भी लिख देंगे कि किस बोर्ड के द्वारा आपने ट्वेल्थ की है। स्टेट में आप सिलेक्ट कर लेंगे, सिलेक्ट नहीं आपको खुद से लिखनी है कि कौन सी स्टेट के द्वारा आपने ये आपकी क्वालिफिकेशन की है। पासिंग ईयर क्या था, किस साल के अंदर पास किया वो आप लिखेंगे। नंबर ऑफ ट्रायल्स यानी कि कितने अटैम्प्ट के अंदर आपने कर ली थी, तो अगर आपने फर्स्ट में ही कर ली थी तो आप यहाँ पर एक लिख देंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको लास्ट ट्रायल सीट नंबर में आपका जो ट्वेल्थ का रोल नंबर है वो एंटर करना है। अगर आपने दो बार में आपकी ट्वेल्थ की है तो आपको जो दूसरी बार का रोल नंबर था वो एंटर करना होगा। फिर एडिशनल इन्फॉर्मेशन में अगर आपके पास एनसीसी का एनसीसी का सी सर्टिफिकेट है तो आप यस करेंगे, नहीं तो नो कर देना है। अब आती है एडिशनल क्वालिफिकेशन, तो आपको एजुकेशन डिटेल के ऊपर क्लिक करके अगर आपके पास कोई अन्य क्वालिफिकेशन है जैसे कि ग्रेजुएट, तो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे, परसेंटेज भरेंगे, क्लास भरेंगे, आपकी यूनिवर्सिटी का नाम देंगे कि किस यूनिवर्सिटी से आपने आपकी क्वालिफिकेशन की है, किस स्टेट के द्वारा की है और किस साल के अंदर पास की है। अगर नहीं है तो खाली छोड़ दीजिए। इसके बाद में यहाँ पर आपके सामने आता है selection of district zone for posting, यानी कि पोस्टिंग के लिए आप कौन सी डिस्ट्रिक्ट को प्रेफरेंस देना चाहते हैं वो आपको सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर आप यस करेंगे, यस करने के बाद जो भी जानकारी आपने यहाँ पर भरी है इन सभी को वेरीफाई करके सेव पर क्लिक करेंगे। Now guys आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, आपको जो यहाँ पर फॉरेस्ट ये वाला दिया जा रहा है आपको इसको कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद में आप यहाँ पर क्या करेंगे, जो ऑनलाइन एप्लीकेशन आपके सामने ये है आपको यहाँ पर जो कंफर्म है इसके ऊपर क्लिक करना है। अगर आपको फोटो अपलोड करना है तो आप वो भी कर सकते हैं। तो आप यहाँ पर जो एप्लीकेशन नंबर आपको मिला है वो एंटर करेंगे, जो आपकी डेट ऑफ बर्थ है वो आप यहाँ पर फिल करेंगे। इस प्रकार से फिल करने के बाद आप यहाँ पर ओके के ऊपर क्लिक करेंगे। ओके के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपकी जानकारी आ जाएगी। आपको इन जानकारी को वेरीफाई करना है एंड आपको कंफर्म एप्लीकेशन के ऊपर क्लिक करके यहाँ से ओके करना है। ओके करने के बाद आप देखेंगे कि जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म है वो सबमिट हो चुका है। ये आपका जो नंबर है एप्लीकेशन का वो यहाँ पर दिया गया है। आप प्रिंट एप्लीकेशन के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं कि जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म का प्रिंट है वो इस प्रकार से डाउनलोड हो जाएगा। फॉर्म डाउनलोड होकर के यहाँ पर इस तरह से आपके सामने आ जाएगा। अभी यहाँ पर मैंने इस फॉर्म को भरा है एसटी से और एसटी के लिए कोई फीस नहीं है, बट यहाँ पर जो जनरल है उनको फीस पे करनी है। फीस आपको कैसे पे करनी होगी वो आप जान लीजिए।
आपको यहीं पर एक फ़ीस का सेक्शन देखने को मिल रहा है, तो आप यहाँ पर जैसे कि ऑनलाइन माध्यम से या फिर पोस्ट ऑफिस चालान के माध्यम से फ़ीस को जमा करना चाहते हैं तो आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आप फॉरेस्ट गार्ड की जो पोस्ट है इसके लिए फ़ीस को जमा करना चाहते हैं तो आप ये सेलेक्ट करेंगे। फिर जो आपको कन्फर्मेशन नंबर मिला है वो आपको यहाँ पर डालना है एंड जो आपकी डेट ऑफ बर्थ है वो यहाँ पर आपको इस प्रकार से एंटर करनी है। तो हम यहाँ पर इसको एंटर करते हैं। एंटर करने के बाद में आप यहाँ पर देखेंगे ऑनलाइन पेमेंट ऑफ फीस, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। कंफर्मेशन नंबर के अंदर आपको यहाँ पर जो आपका एप्लीकेशन नंबर मिला है या फिर कह लीजिए कि कंफर्मेशन नंबर मिला है, ये वाला जो कि यहाँ पर आपको दिया गया है वही कंफर्मेशन नंबर आपको डालना है और फिर ऑनलाइन पेमेंट ऑफ फीस के ऊपर क्लिक करना है। मेरी कैटेगरी पर फीस एप्लीकेबल नहीं है इसलिए यहाँ पर ये एरर आ रहा है। एरर कह लीजिए या फिर कह लीजिए कि हमें सही बताया जा रहा है, बट अगर आप जनरल ओबीसी होंगे तो आपको पेमेंट के पेज पर ट्रांसफ़र किया जाएगा, आप अपनी एप्लीकेशन फीस जमा कर पाएंगे। अगर आप यहां से अपने एप्लीकेशन फॉर्म को दोबारा प्रिंट करना चाहते हैं तो आप प्रिंट एप्लीकेशन के ऊपर क्लिक करके इसको यहां पर दोबारा से प्रिंट भी कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप लोग Gujarat forest guard online form 2022 को भर पाएंगे। I hope ये प्रोसेस आपको पसंद आया होगा। सो thanks for watching. जय हिंद।